जिहां नमस्कार दोस्तों मैं आपका वहीं चीर परीचित दोस्त आपके लिए एक और ने टॉपिक को लेकर करके आया हूं आप हमेशा से लभानवित होते रहे हैं हमारी बातों को यानि हमारे नुखों को सुन करके हमें अच्छा लगता है जब भी आप में से किसी भी दोस् आये आज हम आपको एक ने टॉपिक पर लेकर के चलते हैं अंजीर अंजीर के फायदे क्या क्या हैं दोस्तों अंजीर एक फल होता है इसके फायदे क्या क्या होते हैं यह हम आपको बता रहे हैं अंजीर जिसे फीग भी बोलते हैं इसके हिल्थ बेनिफिट्स क्या क्या हैं इसको हम आपको बता रहे हैं और सबसे बड़ी अच्छी बात इसकी यह है इसे किसी भी उम्र के लोग यूज कर सकते हैं और लवानमीत हो सकते हैं हर एक उम्र वर्ग के लिए यह उपलब्ध होता है हर उम्र वर्ग के लिए फायदे मंद होता है जैसे बच्चे जवान हर वर्ग के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों आईए हम आपको बताते हैं इसके फायदे क्या क्या है अंजीर के फायदे क्या क्या है तीन से चार अंजीर के पके हुए फल को दूध में उबाल कर रात को सोने से पहले लेने से कब्ज जैसी बीमारियों से निजात मिल जाती है दोस्तों अगर आप तीन से चार अंजीर के पके हुए फल को दूध में उबाल करके रात को सोने से पहले लेते हैं दोस्तों तो कब्ज ये एक आम बीमारी है आज बहुत सारे लोग इससे ग्रसित हैं कबजी की बीमारी जो होती है वो छूम अंतर हो जाती है गायव हो जाती है अंजीर को पानी में उबाल कर नेमित सुवह शाम सेवन करने से जुखाम सरदी ठीक हो जाती है और जल्द ही रहात मिलती है दोस्तों इसके साथ साथ दोस्तों अंजीर के पेंड की छाल को घिस करके किसी भी पत्तर पे और उसमें पानी मिक्स करकर के और एक लिप बना लिजिए और उसे अगर आप अपने माथे पर लगाते हैं तो आपका सिर दर्द कहव हो जाता है दोस्तों यह बहुत ही अचुक और शदी है अंजीर में फाइबर की मातरा अधिक होती है जो हमारे पेट संबंधी रोगों को दूर करती है दोस्तों पेट की बिमारी ऐसी होती है दोस्तों क्या होता है हमारे पेट से ही सारी चीज़े नियंतरित होती है हमारा पेट ही है जो इस बोडी को संतुलित रखता है सब को खुराग पहुँचाता है तो अगर हमारा डाइजेशन सिस्टम खराब हुआ यानि कि हम हर तरीके से बिमार होने वाले हैं तो इसलिए जरूरी होता है कि आप अंजीर के फल का अंजीर के मात्रा को यूज करें दोस्तों अंजीर में एंटी ऑक्सिडेंट पाया जाता है जो हमारे शरीर के फ्री रेडिकल को दूर रखकर रक्त कोशीका को स्वस्थ रखता है जो हमें दिल की विमारियों से दूर रखता है दोस्तों अंजीर में पोटेशियम अधिक मातरा में पाया जाता है जो रक्त चाप और रक्त शरकरा को निरनत्रित रखता है यानि कि आपको अगर ब्लड प्रेशर समबंदी कोई भी समस्या है उससे भी निजात दिलाता है आपको अगर आप डाइबिटिक हैं तो उसमें भी लावकार होता है दोस्तों रोजाना अंजीर के नियमित इस्तेमाल से शरीर की रटियों को मजबूत बनेया जा सकता है दोस्तों इसलिए बच्छों को खासकर अंजीर खाना चाहिए अगर आपका वेट काफी ज्यादा है तो आपको अंजीर का रेगुलर सिवन करना चाहिए क्योंकि अंजीर वजन कम करने में मददगार होता है और यह खास करके मेट्रो सिटीज में सिटी के लोगों को सबसे बड़ी समस्या होती है मुटापा और इसके लिए एक अचुक और सथी है दोस्तों अब चाहें तो मौर्निंग में ब्रेक फास्ट के समय अंजीर के टुकड़े हरोज खा सकते हैं और सुबह अगर खाते हैं तो ज्यादा फायदा करता है क्योंकि देखिए हमारे खाने में क्या होता है सुबह जो हम ब्रेक फास्ट में लेते हैं वह हमारा सबसे ज्यादा यानिकि सबसे ज्यादा हमारी बोड़ी को जो सूट करता है जो हमारी बोड़ी को एनरजी देती है चीजे वो सुबह हमें ब्रेक फास्ट में ही लेनी चाहिए अगर आपके शरीर में आईरन की कमी है तो अंजीर आपकी मदद कर सकता है अंजीर में अच्छी मात्रा में आईरन जिंक कॉपर और मैगनेजियम भी पाया जाता है दोस्त महलाओं को तो खासकर अंजीर का सेवन करना चाहिए अंजीर ब्रेश्ट कैंसर होने से रोकता है दोस्तों अगर आप किड्नी उष्टून से छुटकारा पाना चाहते हैं तो रोजाना इसका सेवन करें आप डेली चार से पाच अंजीर को लेकर उसे साफ पानी में पाँच सुबह खाने दोस्तों इससे कम से कम तीस दिनों तक रोजाना ऐसे खाते रहें आपकी बहुत सारी बिमारियां और खास करके पथरी यानिकी हमने आपको भी बताया किड्नी श्टून डाया वह जाएगी दोस्तों इसके साथ दोस्तों अंजीर पुरुष्शक्ति में भी ब परधक होता है आपके लिए अंजीर धन्यवाद अगली बार हम मिलेंगे आप से नए टोपिक पर